दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समय जो महत्वपूर्ण संगठन बने थे उनके बारे में और उस वक्त की इम्पोर्टेंट सोसाइटीज़ के बारे में। और इनके साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि उन संगठन और सोसाइटीज़ की कौन से साल में स्थापना हुई थी। ये जो संगठन और संस्थाएँ हैं, ये पचास से भी ज़्यादा है। तो आज की इस वीडियो में हम कुछ संगठन के बारे में ही बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं एशियाटिक सोसाइटी के बारे में। तो इसकी स्थापना 15 जनवरी सत्रह को विलियम जॉन्स ने की थी। इसका उद्देश्य प्राच्य अध्ययन को बढ़ावा देना था। इसने प्राचीन के इतिहास और संस्कृति के अध्ययन पर कार्य किया। नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्रह्म समाज की। ये भारत का एक सामाजिक और धार्मिक आंदोलन था, जिसने बंगाल के पुनः जागरण युग को प्रभावित किया। इसके प्रवर्तक राजा राम मोहन राय अपने समाज के विशिष्ट समाज सुधारक थे। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन और द्वारकानाथ टैगोर ने 20 अगस्त 1828 में की थी। अब हम बात करेंगे ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की। ये भारत से संबंधित विचारों के लिए लंदन में एक संगठन था। इसकी स्थापना दादाभाई नौरोजी ने अठारह में लंदन में भारतीय और ब्रिटिश अधिकारियों के सहयोग से की थी। नेक्स्ट हम बात करेंगे वेद समाज की। वेद समाज की स्थापना अठारह मद्रास में, यानी चेन्नई में हुई थी। ये ब्रह्म समाज से काफ़ी प्रेरित था। इसने जातिगत भेदभाव को बिल्कुल समाप्त कर दिया था और विधवा पुनर्विवाह और महिला शिक्षा को प्रोत्साहन किया। इसकी स्थापना केशव चंद्र सेन और श्रीधरालु नायडू ने की थी। अब हम बात करेंगे आर्य समाज की। इसकी स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने 10 अप्रैल अठारह गिरगांव, मुंबई में की थी। ये आंदोलन हिंदू धर्म में सुधार के लिए प्रारंभ हुआ था। अब हम बात करेंगे राष्ट्रीय कांग्रेस की, या आम भाषा में कहिए कांग्रेस पार्टी की। ये एशिया और अफ्रीका में ब्रिटिश साम्राज्य में उभरने वाला पहला आधुनिक राष्ट्रवादी आंदोलन था। इसकी स्थापना अठारह में हुई थी और 1920 के बाद महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रमुख नेता बन गई। नेक्स्ट हम बात करेंगे रामकृष्ण मिशन की। इसकी स्थापना 1 मई अठारह कोलकाता के निकट बेलूड़ में हुई थी। इसका उद्देश्य केंद्र में वेदांत दर्शन का प्रचार करना था। अब हम बात करेंगे मुस्लिम लीग की। इसकी स्थापना 30 दिसंबर 1906 में बांग्लादेश में हुई थी। इस लीग में आगा खां, ख्वाजा सलीमुल्लाह और मोहम्मद अली जिन्ना समेत कई नेता शामिल थे। उन्नीस में पाकिस्तान के गठन के बाद ऑल इंडिया मुस्लिम लीग केवल मुस्लिम लीग बन गई थी। इसके बाद हम बात करेंगे अखिल भारतीय हिंदू महासभा की। अखिल भारत हिंदू महासभा भारत का एक राजनीतिक दल है और ये एक भारतीय हिंदू राष्ट्रवादी संगठन है। इसकी स्थापना सन 1915 में हुई थी। अब हम बात करते हैं होम रूल लीग की। यह एक राष्ट्रीय राजनीतिक संगठन था जिसकी स्थापना 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने की थी। इसका मेन उद्देश्य भारत में स्वशासन के लिए मांग करना था। नेक्स्ट हम बात करेंगे खिलाफत आंदोलन की। नेक्स्ट हम बात करेंगे खिलाफत आंदोलन की।
1919 में मुंबई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था, जिसमें मोहम्मद अली और शौकत अली जैसे अनेक मुस्लिम नेताओं ने इस मुद्दे पर महात्मा गांधी जी के साथ चर्चा शुरू कर दी थी। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्वराज पार्टी की। ये भारत के स्वतंत्रता संग्राम के समय बनने वाला एक राजनीतिक दल था। इस दल की स्थापना 1 जनवरी 1923 को देशबंधु चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने की थी। यह दल भारतीयों की आज़ादी के लिए काम कर रहा था। भारतीय भाषाओं में स्वराज का अर्थ है अपना राज्य। नेक्स्ट हम बात करेंगे हरिजन सेवक संघ की। हरिजन सेवक संघ की स्थापना 30 सितंबर 1932 को एक अखिल भारतीय संगठन के रूप में हुई थी। पहले इस संगठन का नाम अस्पृश्यता निवारण संघ रखा गया था, जिसे 13 सितंबर 1933 को हरिजन सेवक संघ का नाम दिया गया। इसके प्रथम अध्यक्ष प्रसिद्ध उद्योगपति घनश्याम दास बिरला और सचिव अमृतलाल विट्ठल दास ठक्कर थे। इस संघ का मुख्यालय गांधी आश्रम किंग्सवे कैंप दिल्ली में है। इसकी शाखाएं भारत में लगभग सभी राज्यों में स्थित है। नेक्स्ट हम बात करेंगे आज़ाद हिंद फौज के बारे में। आज़ाद हिंद फौज का गठन पहली बार राजा महेंद्र प्रताप सिंह ने किया था। इसकी स्थापना 29 अक्टूबर 1915 को अफगानिस्तान में हुई थी। मूल रूप से उस वक्त ये आज़ाद हिंद सरकार की सेना थी, जिसका उद्देश्य अंग्रेजों से लड़कर भारत को आज़ादी दिलाना था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने करीब चालीस हज़ार भारतीय सेना का गठन किया और उसे आज़ाद हिंद फौज का नाम दिया। अब हम बात करेंगे राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की। ये एक हिंदू राष्ट्रवादी संगठन है, जिसे भारतीय जनता पार्टी का पैतृक संगठन माना जाता है। इसका दूसरा नाम है आरएसएस और ये अधिकतर इसी नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों, आज हमने बात करी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समय जो महत्वपूर्ण संगठन थे उनके बारे में।